सो फ्रेंट्स फाइनली मैंने आइफोन 11 बाई कर लिया है मैंने ओलेक्स से यह आइफोन 11 लिया है यह मेरे को 25,000 में आया है 25,000 की रेंज में आइफोन 11 मिला मतलब वह बहुत ही बेश्ट बात है क्योंकि आइफोन 11 की अभी आप सेकंड हैं प्राइस देखने के जाए होगे तो आपको 30,000 से लेकर स्टार्ट हो दिये 30,000 से आपको 35,000 की बीच में आइफोन 11 मिलता है अभी बात करते हैं इसकी बैटरी के बारे में तो यहाँ पर मेरे को 94 पसंट अभी बैटरी हेल्थ इसकी बचिए आप यहाँ पर देख सकते हो की 94 पसंट अभी हेल्थ है इसकी बीच मेरे के बात करते हैं ऐसकी बात करूं तो बहुत ही कमाल का विचल का आपको यह कैमेरा मिल जाता है और यह आगे की side भी आपको 12 एक्सल का camera मिल जाता है और iPhone alien में आपको यहाँ पर ultra wide camera भी मिल जाता है तो कि जो कि आपको यहाँ पर zoom in zoom out के लिए बहुत ही बेस्ट option है और यहाँ पर यह black color में यहाँ पर मेरको यह मिला है जो कि अभी तक एक भी कोई भी dent या कोई भी scratch नहीं आया है अभी बात करते हैं इसके वीडियो के बारे में तो आप यहाँ पर 4K वीडियो सूट कर सकते हो और वो भी 60fps में मैंने खास यह फोन इसके लिए लिया है क्योंकि जो इसकी वीडियो कॉलेटी है बहुत ही बेस्ट तो कुछ इस तरी की कि आपको stability बहुत ही गजब की stability मिल जाती यह वाले आइफोन 11 में आइफोन 11 और आइफोन 11 Pro Max में कोई उतना डिफरेंट नहीं अगर आप 12 लोगे 30 लोगे तो उसके अंदर आपको OLED डिस्प्ले मिलेगी लेकिन यह LCD डिस्प्ले के साथ आता है और इसक क्योंकि आपका आप सुबर से सुबर चार्ज करोगे एक दिन तो आपका एक दिन तक पूरा यह चलेगा बैटरी तो कुछ चीज तरीके का फोन है यह आइफोन के अंदर आपको आइफोन की A13 चीप अंदर आती है जो कि आपको गेमिंग के लिए बहुत ही बेस्ट मिल जा तो कुछ चीज तरीकी का मैंने फोन बाई किया है अगर आपको यह वाला एड़ेप्टर मंगवा नहीं तो इसकी लिंक डिस्क्रिशन में दे दूंगा और आप यहां पर मार्केट में जाके यह फोन ढूनोगे तो आपको लगबग 30,000 के आसपास आपको यह वाला फोन मिल जाता है भी बात करते हैं सोफ्ट्वेर के बारे में तो यहां पर आपको आइफोन एलों सोफ्ट्वेर वर्जन आपको यहां पर 15.4.1 आपको सोफ्ट्वेर वर्जन मिल जाता है और यह फोन यूज करने में बहुत ही सोफ्ट और सिंपल लगता है क्योंकि जो इसकी जो ट आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक कर देना और चैनल को जरू से सब्सक्राइब कर देना क्योंकि इसी तरह की वीडियो मेरे यूटूब चैनल पर आती रहती है